Hello and welcome back to Career Planet, myself Shelly Guruwani. अब फटाफट करते हैं Mole Concept के एनसीईआरटी के क्वेश्चन, ठीक है। तो चैप्टर आपने पढ़ लिया है Mole Concept पूरा, एनसीईआरटी ट्राई करना है ना। एनसीईआरटी का एक एक क्वेश्चन, चाहे इंटेक्स्ट हो, चाहे एग्जाम्पल हो, चाहे बुक के पीछे का क्वेश्चन हो, एक्सरसाइज का क्वेश्चन करना जरूरी है, है ना। नहीं तो आपका नीट जेई नहीं निकल सकता, मान के चलो। तो एनसीईआरटी का एक एक क्वेश्चन आपको करना ही रहेगा, ठीक है। उससे पहले एक कोटेशन सुना देती हूँ, पहले भी सुनाया था शायद। सबको सब कुछ विरासत में नहीं मिलता, अनेक रातें बितानी पड़ती है किताबों के साथ। I hope समझाने की जरूरत नहीं है, समझ ही गए होंगे, है ना। तो कुछ बनना है, कुछ पाना है तो पढ़ना तो पड़ेगा, और कोई ऑप्शन हमारे पास है नहीं, ठीक है। तो फटाफट स्टार्ट करते हैं बच्चों, Mole Concept NCERT problems. So पहला क्वेश्चन है, देखो एक्सरसाइज वन में नंबर बता देती हूँ एक तो तुम्हें, ये 1.1 है हमारे पास, ठीक है ना, हम्म, ताकि बुक से आप करेंगे तो आपको दिक्कत नहीं आएगी। ये है क्वेश्चन 1.1, ओके, ये है आपके पास 1.1, ठीक है। अब आपसे पूछा है, सबसे पहले क्या पूछा है, निम्नलिखित के मोलर द्रव्यमान का परिकलन कीजिए। तो मोलर द्रव्यमान मतलब अणुभार निकाल दोगे। पहले कह रहा है अणुभार निकालो वाटर का, H2O का अणुभार निकालो। तो बच्चे एक हाइड्रोजन का भार एक होता है, है ना, ऑक्सीजन का भार कितना होता है, तो हम कहेंगे 16, ठीक है। यू मतलब एक अणु, जो तुम्हें दिखता नहीं है ना, वो एक अणु, ठीक है, और यहाँ एक परमाणु, ओके। तो H2O एक हाइड्रोजन का भार एक है, तुम्हारे पास दो हाइड्रोजन है तो हम कहेंगे दो से मल्टीप्लाई कर लो, प्लस ऑक्सीजन का भार कितना है 16, तो 16, तो 16 और दो कितना हो गया 18। तो वाटर मॉलिक्यूल जल के एक अणु का भार 18 यू है, सिंपल है, बन जाएगा। सेकेंड है CO2, ठीक है। तो बेटा CO2 में कार्बन का मास 12 है, कार्बन के एक परमाणु का भार 12 यू, ऑक्सीजन के एक परमाणु का भार 16 यू, CO2 है तो कार्बन का 12 प्लस ऑक्सीजन का 16 मल्टीप्लाई विद 2, तो ये हो जाएगा 44 यू. सिंपल है। मेथेन की बात करें तो अगेन कार्बन का आपको पता ही है, कार्बन का एटॉमिक मास 12 होता है, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास 1 होता है, तो 12 प्लस हाइड्रोजन का मास 1, 4 से मल्टीप्लाई कर लो, आंसर होता है 16 यू. ठीक है। तो अब सीधा बताना चाहिए, वाटर का मोलर मास 18, CO2 का 44, मीथेन का 16 बन जाएगा। सबसे सरल सवाल है एनसीईआरटी का, है ना। चलो, सोडियम सल्फेट में उपस्थित विभिन्न तत्वों के द्रव्यमान प्रतिशत का परिकलन कीजिए। तो बच्चे जब भी मास परसेंट निकालने हो ना, तो पहले अणुभार निकालो पूरा, ठीक है। तो हम कहेंगे Na2SO4 का मोलर द्रव्यमान या आणविक द्रव्यमान या अणुभार, कुछ भी बोल दो एक ही बात है।
ठीक है, मोलर द्रव्यमान मतलब एक मोल का कहोगे तो फिर वो ग्राम्स में आ जाएगा, एक अणु का कहोगे तो आणविक द्रव्यमान। ठीक है, तो बोलो सोडियम का कितना, तो देखो अब कुछ डेटा आपको याद है, हालाँकि गिवन होगा एग्जाम में कि भाई सोडियम का मास 23 होता है, है ना, यू लिख देती हूँ मैं, एक एटम की बात करोगे तो। सल्फर का 16 यू और ऑक्सीजन का अभी बताया था, सॉरी सल्फर का 32, सल्फर का 32, ऑक्सीजन का 16। ओके, तो N A two S O four का आणविक द्रव्यमान निकालो तो हम कहेंगे सोडियम का 23, 2 से मल्टीप्लाई कर लो, एस ओ फोर तो सल्फर का 32, ऑक्सीजन का 16 इंटू चार, N A two S O four है ना, तो 46, 64, 110 तो यही हो गया, और 32 कितना हो गया 142। ठीक है, अब ये कह रहा है कि एक एक का परसेंटेज निकालो, मतलब पहले तुम इसको सोडियम का द्रव्यमान प्रतिशत बताओ इसके अंदर, ठीक है, सोडियम का मास परसेंट, सोडियम का द्रव्यमान प्रतिशत। तो बच्चे सोडियम का मास परसेंट बताना है तो सोडियम का भार, तो देखो पूरा 142 है ना, है ना, पूरा 142 है तो सोडियम का भार कितना है, तो मैं कहूँगी सोडियम का तो तेईस इंटू दो फोर्टी सिक्स है। इस पूरे 142 में सोडियम का हिस्सा कितना है ये, सल्फर का कितना है ये, और ऑक्सीजन का वो, तो 46 अपॉन 142 इंटू 100। ठीक है, सेकेंड तो हम कहेंगे सल्फर का, सल्फर का द्रव्यमान प्रतिशत बताओ, तो कैलकुलेट करो। सल्फर पूरे में सल्फर का मास कितना है 32, टोटल कितना है 142 इंटू 100। ठीक है, और इस पूरे में ऑक्सीजन का मास परसेंट बताओ, ऑक्सीजन का द्रव्यमान प्रतिशत। ठीक है, तो बच्चे ऑक्सीजन ओ फोर है ना, तो 16 into four sixty four upon one four two into hundred. ठीक है, अब आप सॉल्व कर लो भाई, है ना, 46 अपॉन 142 इंटू हंड्रेड, तो ये आएगा तुम्हारे पास 32.3%। ठीक है, 3200 अपॉन 142 कर लो, 3200 डिवाइडेड बाय 142, ये कितना आएगा, तो ये 22.5%। ठीक है, 22.5%। और बाकी क्या करना है, तो 64 है ना, 6400 अपॉन 142, तो ये आएगा 45.07%।
ठीक है, कैलकुलेशन तुम्हें करनी है, आंसर मैंने लिख लिया, मैच कर लेना, सिंपल है। मास परसेंट, परसेंटेज ही तो निकाल ले, एक का द्रव्यमान, टोटल द्रव्यमान इंटू सौ। प्रतिशत कैसे निकालते हो? एग्जाम में नंबर आए सौ में अस्सी आए तो मेरे नंबर अस्सी, टोटल सौ इंटू हंड्रेड, नाइन्टी है तो नाइन्टी बाई हंड्रेड, है ना। तो परसेंटेज ही तो निकालना है, तो ये पूरे का द्रव्यमान निकाल दो। अब ये सोडियम की वजह से है, ये सल्फर की वजह से है, ये ऑक्सीजन की वजह से, कैलकुलेट कर लो। आयरन के उस ऑक्साइड का मूलानुपाती सूत्र, अब ये क्वेश्चन नंबर है 1.3 है ना, एनसीईआरटी इंटेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 1 पॉइंट, इंटेक्स्ट नहीं, एक्सरसाइज क्वेश्चन नंबर 1.3। आयरन के उस ऑक्साइड का मूलानुपाती सूत्र निकालो जिसमें द्रव्यमान द्वारा आयरन 69.9 है और ऑक्सीजन कितना है 30.1। तो इस तरह क्वेश्चन को टेबल बना के सॉल्व करते, ठीक है। एक बार तो लिखो एलिमेंट आयरन और ऑक्सीजन, तो सबसे पहले हमने तत्व लिख दिया, फिर आप इनके बाहर लिखो तो हम कहेंगे आयरन 69.9 मतलब 69.9 ग्राम से, और ऑक्सीजन कितना है 30.1 ग्राम से, ठीक है। तत्व आ गया, बाहर आ गया, अब आप इनके मोल निकालो। तो मोल होता है given mass upon atomic mass, तत्व का द्रव्यमान जो भी आपको बाहर दिया है अपॉन परमाणु भार। तो बेटा 69.9, अब आयरन का याद रखना, आयरन का नहीं याद नहीं रखना है, गिवन होगा, चलो टेंशन मत करो। आयरन का आपको दे रखा होगा, बच्चों को याद नहीं होता, 56, ठीक है, ग्राम से तो ग्राम पर मोल लेना, उससे टेंशन मत करना, है ना। एक मोल का भार है तो ये रहा 56, और यहाँ कितना आएगा तो हम कहेंगे 30.1, और ऑक्सीजन का तो आपको पता ही है 16। अब ये तो कैलकुलेट करो, एक सेकेंड मैं कैलकुलेट करती हूँ, 69.9 अपॉन 56, तो ये तो है 1.24 और ये है 1.88, ठीक है। तो ये है 1.24 और ये है 1.88, तो मोल आ गए। अब मोल के बाद तो आपको टेबल सिखाई हुई, सारा पढ़ाया हुआ थियरी में, ध्यान रखना। मोल आ गया है ना, ये मिलेगा तुम्हें मूलानुपाती सूत्र अणुसूत्र वाले लेक्चर के अंदर। अब मोल आ गया तो अब क्या करें, अब हम सरल अनुपात निकालते हैं, ठीक है भाई, सरल अनुपात निकाल दो। तो सरल अनुपात सिंपल रेशियो कैसे निकालते हैं, तो जो सबसे छोटी संख्या है उसमें दोनों का भाग लगा दो। भाई 1.24 है ना, इसको 1.24 से डिवाइड कर दो, इन दोनों में सबसे छोटी संख्या ये है ना इसलिए, और 1.88 है अपॉन 1.24 कर दो, है ना। ऐसा किस लिए करते हैं, आप 1.88 से कर लेते, लेकिन क्या होता कि मुझे किसी एक को तो एक बनाना है, तो अगर मैं छोटी संख्या लेऊँगी तो छोटी वाली संख्या एक बन जाएगी और ये एक से बड़ी होगी, तो एक से बड़ा होगा ना तो रेशियो निकालना ईजी रहता है। मान लो एक और डेढ़ आ गया है ना, एक और ढाई आ गया, ऐसे तो ईजी रहेगा। अब एक और पॉइंट आठ आ गया तो फिर परसेंटेज निकालना भारी काम होता है, मतलब सिंपल रेशियो थोड़ा सा हेडेक बढ़ जाता है। तो ये ईजी है, तो हम कहेंगे ये वन है और इसको सॉल्व कर लो, मेरे हिसाब से ये 1.5 आना चाहिए।
अब भी अब सरल अनुपात तो अभी भी नहीं आया, तो हम कहेंगे कोई बात नहीं, नहीं आया तो हम जुगाड़ निकाल लेंगे। तो देखो एफ ई अनुपात ऑक्सीजन, तो भाई ये एक है तो ये डेढ़ है, वन पॉइंट फाइव, नहीं सेट हो रहा तो डबल कर दो, तो हम कहेंगे हाँ ये दो है और ये तीन है, तो बेटा एफ ई दो है ऑक्सीजन तीन है, तो फॉर्मूला क्या बैठेगा, तो हम कहेंगे F E two O three, है ना। तो बस यहाँ तुम्हें क्या करना था, फॉर्मूला ही तो निकालना है, तो फॉर्मूला हो जाएगा, मूलानुपाती सूत्र हो जाएगा F E two O three. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वन पॉइंट फोर है क्वेश्चन नंबर। ठीक है, अब देखो प्राप्त कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा का परिकलन कीजिए, मतलब सी ओ टू कितना बनेगा। पहला है एक मोल कार्बन को हवा में जलाते हैं, ठीक है, तो देखो ये रहा कार्बन, ठोस होता है, हवा में जलाना है ऑक्सीजन, आंसर क्या आएगा, तो हम कहेंगे C O two, carbon plus oxygen, answer क्या है सी ओ टू। ठीक है, अब देखो कार्बन एक मोल ही है, है ना, इक्वेशन बैलेंस है, ऑक्सीजन कितना चाहिए तो मैं कहूँगी एक मोल, और सी ओ टू कितना बनेगा तो हम कहेंगे एक मोल। एक मोल कार्बन जलाओगे एक मोल सी ओ टू प्राप्त होगा। अब अगर एक मोल सी ओ टू प्राप्त होगा तो मात्रा बताओ ना, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा, तो हम कहेंगे ठीक है। अब अगर आपका इलेवेंथ, अब एनसीईआरटी कर रहे हो, इलेवेंथ स्टैंडर्ड है तो पूरा करो, मोल इक्वल्स टू भार अपॉन अणुभार, ठीक है, और भार जो है वो ग्राम्स में। तो हम कहेंगे देखो सी ओ टू की बात चल रही है, एक मोल सी ओ टू है, बाहर निकालना है सी ओ टू का अणुभार, तो कार्बन का बारह, ऑक्सीजन का तुम्हें पता ही है सोलह इंटू दो, तो ये फोर्टी फोर आएगा। तो भार कितना हुआ, तो हम कहेंगे भार तो फोर्टी फोर ग्राम्स है, बस, तो बाहर आ जाएगा फोर्टी फोर ग्राम्स। ठीक है, अब अगला, तो एक मोल कार्बन को सोलह ग्राम ऑक्सीजन में जलाया जाता है, ठीक है, एक मोल कार्बन को सोलह ग्राम ऑक्सीजन में जलाया जाता है, तो ये है कार्बन, वापस जलाओ ऑक्सीजन, आंसर क्या है, तो हम कहेंगे सी ओ टू। ठीक है, अब तुम्हें चाहिए तो ये एक मोल, ये भी एक मोल, और आंसर भी क्या है, तो हम कहेंगे एक मोल। लेकिन क्वेश्चन में तुम्हें गिवन क्या है, तुम्हारे को गिवन है सोलह ग्राम ऑक्सीजन, ठीक है, तो सोलह ग्राम ऑक्सीजन है, चाहिए एक मोल, मतलब बत्तीस ग्राम, तुम्हारे पास सोलह ग्राम ही है, मोल निकालो तो हम कहेंगे बाहर तो सोलह ग्राम है, अणुभार बत्तीस है, मोल तो आधा है, है ना। तो मुझे बताओ ये लिमिटिंग रिएजेंट है ना भाई, एक मोल CO2 कब बनेगा? जब ऑक्सीजन एक मोल होगा। तुम्हें तो कहा जा रहा है, सॉरी हाँ, एक मोल कार्बन को 16 ग्राम ऑक्सीजन में जलाओ, एक मोल कार्बन को 16 ग्राम ऑक्सीजन में जलाओ। तो देखो मैं यहाँ वापस लिख देती हूँ इसको, देखो कार्बन प्लस ऑक्सीजन और आंसर क्या है, तो हम कहेंगे CO2। अब ये तो एक मोल है लेकिन ये आधा मोल है, तो सिखाया था तुम्हें लिमिटिंग रिएजेंट, सीमांत अभिकर्मक। भाई मुझे एक पे एक चाहिए, एक कप दूध और एक कप पानी होगा तो ही दो कप चाय बनेगी। अब तुम कह रहे हो कि दूध तो एक कप नहीं है, है ना, दूध तो आधा कप ही है, तो आधा कप दूध है तो पानी एक कप का क्या करूंगी, पानी से मतलब नहीं है, दूध आधा कप है तो फिर चाय उसके हिसाब से बनेगी। नहीं बस समझ, मुझे वन प्लस वन चाहिए था, तुम कह रहे हो नहीं वन प्लस हाफ है, तो बेटा ये लिमिटिंग रिएजेंट है, ये हाफ है तो ये हाफ मोल काम आएगा, हाफ मोल बचेगा और वो हाफ मोल बनेगा, तो हाफ मोल CO2 बनेगा, ठीक है। तो हाफ मोल कितना, तो एक मोल 44 ग्राम, तो हाफ मोल कितना हुआ, तो तुम कहोगे 22 ग्राम बनेगा। वो यही तो कह रहा है कि CO2 कितना बनेगा, तो आंसर दे देना 22 ग्राम बनेगा। आई बात समझ में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, 1.4 हो गया, ये है आपका 1.5 है एनसीईआरटी में, हाँ ये क्वेश्चन नंबर है 1.5, ठीक है। अब देखो सोडियम एसीटेट का 500 ml वॉल्यूम कितना है, तो हम कह रहे हैं वॉल्यूम है 500 ml, ठीक है। 0.375 मोलर जलीय विलयन बनाने के लिए, मतलब तुम्हें ऐसा सॉल्यूशन बनाना है जिसकी मोलारिटी कितनी हो, 0.375, तो इसके कितने द्रव्यमान की आवश्यकता होगी, बाहर तुम्हें निकालना है। और अणुभार जो है <clears throat> मोलर मास, अणुभार जो है वो तुम्हें दे रखा है 82.02, 82.0245, ठीक है। तो तुम्हें सीधा सीधा मोलैरिटी का सवाल पूछ लिया, तो तुम कहोगे मोलरता का फॉर्मूला याद करो, है ना। क्या था, मोल पर लीटर होता है मोलरता, एक लीटर में कितने मोल है, मोलरता से क्या था, एक लीटर विलयन में विलेय के कितने मोल है, तो हम कहेंगे मोल होता है भार बटे अणुभार, और भार तो ग्राम्स में होना चाहिए, बटे विलेय का अणुभार, ठीक है, मास अपॉन मोलर मास, तो विलेय का भार अपॉन अणुभार इंटू, तो मैं कहूंगी वन अपॉन वॉल्यूम, है ना, वन अपॉन वॉल्यूम, और वॉल्यूम क्या लीटर में, मान लो वॉल्यूम मिली लीटर में हो तो बेटा अगर मिली लीटर में हो तो थाउजेंड से डिवाइड कर देना, है ना, और थाउजेंड से डिवाइड करोगे तो थाउजेंड इधर आ जाएगा। ठीक है, अब तुम्हें क्या करना है, अब तुम्हें सीधा सीधा मोलैरिटी का फॉर्मूला लगा के सॉल्व करना, सॉल्व कर लो। तो मोलैरिटी कितनी है, तो हम कहेंगे मोलैरिटी है 0.375। विलेय का भार फाइंड करना है भाई, अणुभार तो ये रहा eighty two, eighty two point zero two four five into thousand upon volume, volume कितना है 500। ठीक है, तो अब यहाँ से तुम वेट निकालोगे और वेट आएगा ग्राम्स में, है ना, पॉइंट थ्री सेवन फाइव को मल्टीप्लाई करो eighty two point zero two four five, ठीक है, <clears throat> मल्टीप्लाई कर लिया, फिर 500 से मल्टीप्लाई करो, 1000 से डिवाइड करो, तो ये आएगा पंद्रह पॉइंट तीन आठ लमसम। थ्री सेवन नाइन है तो पंद्रह पॉइंट तीन आठ ले लेते, fifteen point three eight grams. Simple है। तो ये हो गया आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन नंबर 1.5, है ना, सीधे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है। नेक्स्ट देखो, सांद्र नाइट्रिक अम्ल के उस प्रतिदर्श का मोल प्रति लीटर में सांद्रता ज्ञात कीजिए। तो बेटा मोल प्रति लीटर मतलब मोलरता, जिसमें उसके द्रव्यमान प्रतिशत है ना, भार प्रतिशत। अब भार प्रतिशत तुम्हें दे रखा है कितना, 69 है ना, और भार प्रतिशत 69 हो और डेंसिटी कितनी हो, 1.41, डेंसिटी है 1.41 ग्राम पर एमएल, ठीक है। और नाइट्रिक अम्ल एच एन ओ थ्री है ना, नाइट्रिक अम्ल का फॉर्मूला क्या है, एच एन ओ थ्री, ठीक है, नाइट्रिक अम्ल का फॉर्मूला है एच एन ओ थ्री, तो एच एन ओ थ्री का अणुभार, एच एन ओ थ्री का अणुभार निकालो, तो हम कहेंगे हाइड्रोजन का 1, नाइट्रोजन का 14, ऑक्सीजन का 16 इंटू थ्री, सिक्सटी थ्री हो गया, ठीक है। अब क्या करना है, मोलरता। तो देखो मैं तुम्हें एक शॉर्टकट फॉर्मूला बताती हूँ। अगर तुम्हें मोलरता निकालनी है और भार प्रतिशत दे रखा है विलेय का, ठीक है, भार प्रतिशत को यहाँ हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है, तो ये ट्वेल्थ में आएगा, डायरेक्ट फॉर्मूला याद रखना है ताकि आराम से क्वेश्चन बन जाए। तो molarity equals to X into D into ten, है ना, molarity equals to X into D into ten upon molar mass of solute, विलेय का अणुभार, ठीक है भाई, molarity equals to X into D into ten upon molar mass of solute. अब एक्स कितना है मास परसेंट, तो 69, डेंसिटी क्वेश्चन में दे रखी है ना 1.41 ग्राम पर एम एल में ये डेंसिटी यहाँ पे इंटू टेन, और अणुभार कितना है 63। मोलारिटी निकाल दो, तो एक सेकेंड रुको, 69 डिवाइडेड बाय 63 है ना, 69 डिवाइडेड बाय 63 और क्या करना है डिवाइड बाय 1.41 और 10। तो भाई इसको सॉल्व तुम करोगे तो तुम्हारे को आंसर मिलना चाहिए 14.1 है ना। मात्रक भूल जाओ तो कैपिटल एम लिख देना, अदरवाइज मोल पर लीटर लिख देना, सिंपल है, ठीक है। चलो अच्छा, ये क्वेश्चन नंबर आपको वापस एनसीईआरटी चेक कर लेते हैं हम लोग। ये क्वेश्चन नंबर है एनसीईआरटी 1.6, ठीक है, 1.6 क्वेश्चन नंबर, आंसर है इसका 1.41, ठीक है, ओके। नेक्स्ट 1.7, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 1.7, 100 ग्राम कॉपर सल्फेट से कितना कॉपर प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो कॉपर सल्फेट और कॉपर के बीच में गेम चल रहा है, है ना। कॉपर सल्फेट में कॉपर का भार, तो हम कहेंगे देखो कॉपर गिवन होगा आपको, एग्जाम में टेंशन नहीं लेना है कि मैडम आपको सारे याद है हम कैसे करेंगे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। कॉपर सल्फेट में कॉपर का मास है 63.5, सल्फर का थर्टी टू, ऑक्सीजन का 16 इंटू चार, ठीक है। तो ये कितना हुआ 64, फिर 66, 96, 96 और 63 ऐड कर लो, तो मेरे हिसाब से एक सौ साठ, वन फिफ्टी नाइन पॉइंट फाइव आना चाहिए। चेक करो एक बार, हम्म, कॉपर सल्फेट ऐड करके देखो 159.5 है, ठीक है। तो भाई देखो अगर कॉपर सल्फेट पूरा जो है 159.5 हो, है ना, तो कॉपर कितना है, तो कॉपर तो 63.5 है। अगर 159.5 ग्राम कॉपर लो तो इस कॉपर सल्फेट ले सॉरी, तो कॉपर कितना है, तो कॉपर 63.5 मास परसेंट से क्या है ना, इसके पूरे के मास में, इस पूरे 159.5 में इसका हिस्सा कितना है, तो हम कहेंगे 63.5। तो अगर ये 100 ग्राम हो तो इसका हिस्सा कितना है, तो क्वेश्चन मार्क। तो x मान लो, क्रॉस मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर लो, कंपटीशन में आता है तो x मान लो और क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, x into one fifty nine point five equals to hundred into sixty three point five. अब स्कूल एग्जाम से तो फिर पूरा तरीके से सॉल्व कर लेना, है ना। क्या लिखोगे, 159.5 ग्राम कॉपर सल्फेट में कॉपर कितना है, तो मैं कहूँगी कॉपर तो 63.5, ठीक है। तो फिर एक ग्राम कॉपर सल्फेट में कॉपर कितना है, तो मैं कहूँगी यहाँ वन कर दिया तो ये उधर नीचे आ जाएगा one fifty nine point five, sixty three point five divide by one fifty nine point five. और क्वेश्चन में कितना है, हंड्रेड ग्राम, तो भाई हंड्रेड ग्राम कॉपर सल्फेट में कॉपर कितना है, तो मैं यहाँ लिख रही हूँ कॉपर है sixty three point five divided by one fifty nine point five multiply with hundred, तो यहाँ तुम कॉपर निकाल दो भाई, ठीक है, पॉइंट पॉइंट तो उड़ा दो, <clears throat> है ना, सिक्स थ्री फाइव डबल ज़ीरो और डिवाइड कर देती हूँ मैं वन फाइव नाइन फाइव से, ठीक है, तो ये आ रहा है आपके पास थर्टी नाइन पॉइंट एट, तो यहाँ आपका आंसर सेट हो जाएगा थर्टी नाइन पॉइंट एट ग्राम्स। समझ में आ गया? जिस जिसके बीच में पूछा है ऐसा कुछ भी पूछ सकता था, ग्लूकोज में कार्बन कितना है, तो पूरे ग्लूकोज का वहां से इधर रख दो, कार्बन का उधर रख दो, है ना, फिर एक में कितना है और आपसे जो पूछा है उसमें कितना है, ठीक है। तो ये one point seven, one point eight same pattern है, कर लोगे, अभी तो सिखाया था आपको, है ना। आपको क्या करना है, वापस वही एलिमेंट लिखो और टेबल बना दो, ठीक है ना, एलिमेंट लिख दो आयरन और क्या बोलते हैं ऑक्सीजन, वन पॉइंट एट है ये ना, वन पॉइंट एट, ठीक है। तो आपको वापस क्या करना है, सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे एलिमेंट लिखो, एफ ई हो जाएगा, ओ हो जाएगा, यहाँ उनका द्रव्यमान मास हो जाएगा, कितना लिखा है तो sixty nine point nine grams upon oxygen कितना है थर्टी पॉइंट वन ग्राम्स, ओके। फिर आप मोल निकालेंगे sixty nine point nine divided by fifty six और thirty point one divided by sixty, तो ये अपन निकाल देना वन पॉइंट टू टू और वन पॉइंट एट एट, एक बार मुझे चेक करना है तो क्या था, हम्म, वन पॉइंट टू फोर और वन पॉइंट एट एट, ठीक है, तो ये वन पॉइंट टू फोर, ये वन पॉइंट एट एट, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, फिर आप इसमें सरल अनुपात निकाल दो, सिंपल रेशियो। तो सिंपल रेशियो के लिए क्या करें, वन पॉइंट टू फोर को वन पॉइंट टू फोर से डिवाइड करो तो ये एक आएगा, वन पॉइंट एट एट को वन पॉइंट टू फोर से डिवाइड करो तो ये वन पॉइंट फाइव आएगा।
अब क्या करें, तो अब हम Fe रेशियो ऑक्सीजन, ये एक, ये डेढ़, ये दो, ये तीन, और फॉर्मूला बैठेगा Fe2O3, अभी तो कराया था, ठीक है। तो ये आपका फॉर्मूला हो जाएगा Fe2O3। Clear है, सिंपल है, कोई डाउट नहीं यहाँ तक। सेम पैटर्न का क्वेश्चन, सेम ही है क्वेश्चन पैटर्न क्या। अब देखो नेक्स्ट, ये आपका हो गया 1.9 अब है ना। देखो निम्नलिखित आंकड़ों के आधार पर क्लोरीन के औसत अणुभार का परिकलन कीजिए। अब क्लोरीन 35, क्लोरीन 37, परसेंटेज ये रहा और एग्जैक्ट मोलर द्रव्यमान ये है 34.96 जिसको हम 35 ले लेते हैं और 36.96 जिसको हम 37 ले लेते हैं, ठीक है। अब औसत परमाणु भार का आपको एक फॉर्मूला दे रखा है, एवरेज एटॉमिक मास, औसत परमाणु भार, बोलो औसत परमाणु भार का फॉर्मूला है एम वन एक्स वन, दो जने हैं तो M one X one plus M two X two upon तो हम कहेंगे X one plus X two, ठीक है। आप सॉल्व कर लो तो देखो एम वन, इसको एम वन ले लो, है ना, this is M one, this is M two, और ये परसेंटेज है ना, ये एक्स वन, ये एक्स टू, तो thirty four point nine six eight nine multiply with seventy five point seven seven, फिर thirty six point nine six five nine multiply with twenty four point two three. Solve नहीं करना, आंसर तुम्हें पता ही है ना, क्लोरीन का परमाणु भार कितना लेते हैं तो सबको ही पता है, seventy five point seven seven plus twenty four point two three. लिखने के लिए लिखा है, एग्जाम में खुश हो जाएगा, वो पूरा पूरा डेटा लिखा है। आंसर सबको पता ही पैंतीस पॉइंट पाँच है, तो आंसर में क्या टेंशन है। क्लोरीन का औसत परमाणु भार कितना होता है, तो हम कहेंगे थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, तो डायरेक्ट आप आंसर लिख दो थर्टी फाइव पॉइंट फाइव, ठीक है, सिंपल है ये भी। आगे बढ़े, वन पॉइंट नाइन, नौ क्वेश्चन हो गए हमारे। चलो नेक्स्ट वन पॉइंट वन जीरो, ठीक है। एथेन के तीन मोलों में निम्नलिखित का परिकलन कीजिए। अब शुरू में तीन मोल दे रखे हैं, पहले तो पूछा है कार्बन परमाणु के मोल, ठीक है। अब देखो अगर मैं तुम्हें कहूं एक मोल एथेन है ना, एथेन मतलब सी टू एच सिक्स, ठीक है। तो देखो एक मोल से नहीं चलते, सिंपल तरीके से चलते हैं। देखो अगर मैं एक एथेन की बात करूं, सी टू एच सिक्स अकेला है, ये एक ही है, एक अणु है, तो तुम कहोगे इसमें दो कार्बन एटम है। एटम लिख दूं परमाणु की जगह एटम। अब मैं कहूँगी चाहिए एक है तो तुम कहोगे नहीं मैं तो दो बताऊंगा। सी टू एच सिक्स एक है लेकिन बच्चे कार्बन तो दो है ना, दो कार्बन। अब मैं कहूँ नहीं एक मोल सी टू एच सिक्स, तो बेटा सी टू एच सिक्स अगर एक मोल है तो इधर मोल लाए तो इधर भी मोल लिया हो, तो तुम कहोगे दो मोल कार्बन एटम। अगर एथेन एक मोल है तो कार्बन दो मोल है। अब आपके क्वेश्चन में तो एथेन तीन मोल है, तीन मोल सी टू एच सिक्स, तो कार्बन कितने हैं, तो हम कहेंगे two into three mole carbon atom, क्योंकि यहाँ मोल चल रहा है ना, तो मोल मोल का गेम चल रहा है, कार्बन एटम। ठीक है, तो बिल्कुल वीडियो गेम खेलते हो उसी तरह से है ये। चलो वीडियो गेम का ज़माना नहीं है, मोबाइल में गेम खेलते हो ना, बस वही तो है, पजल सॉल्व करनी है। एक में दो, एक मोल में दो मोल, तीन मोल में तो तीन से मल्टीप्लाई कर लो, छः मोल, इतना क्या घबराना, सिंपल है। सेकंड, हाइड्रोजन परमाणु के मोल, लो यार मजाक कर रहा है, अभी तो बताया इसको, ठीक है, ये फर्स्ट हो गया है ना। सेकंड करते हैं तो वापस देखो एक पे चलते हैं, सी टू एच सिक्स एक है तो तुम कहोगे हाइड्रोजन एटम छः है, सी टू एच सिक्स एक है तो हाइड्रोजन छः है, तो बेटा अगर सी टू एच सिक्स एक मोल है तो हाइड्रोजन कितने हैं, तो हम कहेंगे छः मोल है। सी टू एच सिक्स एक है, हाइड्रोजन छः है, सी टू एच सिक्स एक मोल है, हाइड्रोजन छः मोल है। तुम्हारे पास तो गेम तीन मोल का चल रहा है, तीन मोल सी टू एच सिक्स, तीन मोल सी टू एच सिक्स, तो हाइड्रोजन कितने हो जाएंगे, छः इंटू तीन मोल हाइड्रोजन एटम। अब तुम्हारा आंसर यहाँ अट्ठारह हो जाएगा ना, छः इंटू तीन कितना हुआ, एटीन मोल हाइड्रोजन एटम, अट्ठारह मोल हाइड्रोजन परमाणु। सही है, सिंपल है। थर्ड, एथेन के अणुओं की संख्या, ये फिर अलग चीज है भाई, है ना। एथेन के अणुओं की संख्या, तो देखो सी टू एच सिक्स अपने आप में क्या है, तो मैं कहूंगी सी टू एच सिक्स अपने आप में एक अणु है, तो एक सी टू एच सिक्स मतलब एक एथेन अणु। तो अगर मैं इधर एक मोल कर दूं, एक मोल सी टू एच सिक्स, तो तुम कहोगे इधर एक मोल कर रहे हो, इधर भी एक मोल करो, इधर भी लिख दो एक मोल एथेन अणु, ठीक है, एक मोल एथेन अणु। अब मैं कहूंगी नहीं क्वेश्चन में तीन मोल है, तीन मोल सी टू एच सिक्स, तो तीन मोल सी टू एच सिक्स मतलब तीन मोल एथेन अणु, तीन मोल एथेन अणु, तीन मोल कितना होता है? तो हम कहेंगे एक मोल में एवोगेड्रो नंबर होता है। क्या भाई, एक मोल में क्या होता है? एवोगेड्रो नंबर। तीन मोल मतलब तीन इंटू एवोगाद्रो संख्या कितनी होती है? Six point zero two into ten to the power twenty three. तो three into six point zero two into ten to the power twenty three, मतलब अट्ठारह पॉइंट जीरो छः इंटू दस की पावर तेईस अणु। ठीक है, इतना तो करना पड़ेगा। क्लियर? तो ये बन गए आपके दस क्वेश्चन एनसीईआरटी के 1.1 से लेके 1.10, जैसे जैसे टाइम मिलेगा देती रहूंगी मैं आपको क्वेश्चंस। ठीक है, प्रेशर थोड़ा ज़्यादा रहता है, ऑफलाइन भी ऑनलाइन भी, नीट वाले जेई वाले, तो जितना बन सकेगा उतना मैं आपको करा दूंगी। इलेवन का सिलेबस इस सेशन में डाल दूंगी, कंप्लीट करा दूंगी। ठीक है, तो मिलती हूँ नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट क्लास में। आपका भी फर्ज बनता है शेयर लाइक सब्सक्राइब, थोड़ा शेयर कर लिया करो और फ्रेंड्स के साथ, तो थोड़ा और मोटिवेशन है ना, अच्छा लगे तो कमेंट कर दिया करो, तो थोड़े हम लोगों को भी मोटिवेशन की रिक्वायरमेंट होती है। नहीं तो देखो क्लास में कोई होता नहीं है तो लगता कोई है ही नहीं, पढ़ाए जा रहे पढ़ाए जा रहे हैं, फिर व्यूज़ अच्छे आ जाते हैं, कमेंट आ जाते हैं, तो लगता है कि हाँ जो मेहनत करा है एक घंटा वो सक्सेस है, सक्सेसफुली अचीव हो रहा है ना। चलो बच्चे सही सही बच्चों को काम आ रहा है, हेल्प हो रहा है, तो इट्स ओके, तो और काम करने का मन होता है, तो इतना हम कर सकते हैं। मेरा नहीं, कोई भी टीचर का देखते हैं, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करने में आपको कुछ भी नहीं जा रहा है। किसी को अगर कोई चीज़ अच्छी है तो अच्छी है, उसको बोलने में क्या ही जा रहा है, तो हम बोल सकते हैं, शेयर कर सकते हैं फ्रेंड्स के साथ। ठीक है, तो मिलती हूँ next time, till then take care and bye bye.